जय हिंद दोस्तों। तो आज हम फिर से काफ़ी इंपॉर्टेंट VACANCY डिस्कस करने वाले हैं जो कि डीएवी पब्लिक स्कूल से आ रही है। आप जानते हैं कि डीएवी की 2025 की जितनी भी TEACHERS VACANCY है उसके लिए रिक्रूटमेंट नोटिस आ चुका है और अलग अलग डीएवी की जो जोन्स है हर स्टेट में उनसे वैकेंसीज नोटिस रेगुलर बेसिस पे आती जा रही है। कल ही हमने एक वीडियो के माध्यम से एक VACANCY को कवर किया था जिसमें मल्टीपल लोकेशन से VACANCY कंबाइंड निकाली गई है जो कि 2025 सीबीटी से जुड़ी हुई थी। आज जो हम डिस्कस करेंगे उसमें दो राज्यों से आ रही वैकेंसीज को डिस्कस करेंगे जहां पर नई नोटिस निकाली गई है और कुछ ही समय में आपको एक और वीडियो देखने को मिलेगी जिसमें और भी लोकेशन से आ रही वैकेंसीज को हम कवर करेंगे। तो एक एक करके जितने भी डीएवी स्कूल से वैकेंसीज आ रही हैं आपके स्टेट से VACANCY का आप इंतजार कीजिए या देखिए अगर आपकी VACANCY है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं इनको। और इसी तरह से रेगुलर बेसिस पे आपको हमारे चैनल पे टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसीज देखने को मिलेगी गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर की। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ऐसे रेगुलर बेसिस पे अपडेट्स पाने के लिए और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पे इन सभी वैकेंसीज की नोटिस पीडीएफ आपको दे दी जाएंगी जिससे आप खुद से क्रॉस चेक कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं एक बार वैकेंसीज की डिटेल्स क्या क्या है। देखिए सबसे पहले VACANCY है आपकी, देखिए डीएवी कॉलेज मैनेजिंग कमेटी, यहाँ पर आप देख रहे हैं और इसमें अभी हम VACANCY डिस्कस कर रहे हैं डीएवी पब्लिक या DAV model schools of Chandigarh and Mohali. ठीक है, इन दो लोकेशन से काफ़ी सारे स्कूल हैं उन पे VACANCY निकाली गई है। एप्लीकेशन आपके स्टार्ट हो रहे हैं सत्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस, सत्रह दस दो हज़ार चौबीस से लेकर के यानी थर्सडे एट ए एम टू लेकर सिक्स ऑफ दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो ध्यान रखिए आप सत्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस के थर्सडे के दिन से सुबह आठ बजे से छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस वेडनेसडे शाम चार बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं various teaching non teaching ministerial post पे। ठीक है, क्या क्या पोस्ट है आप देखिए। सबसे पहले PGT में देख सकते हैं आप यहाँ पर इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी है, हिस्ट्री है, इकोनॉमिक्स है, कॉमर्स है, पॉलिटिकल साइंस है, कंप्यूटर साइंस है, साइकोलॉजी और फिजिकल एजुकेशन है। उसके बाद TGT में देखेंगे तो English, Hindi, mathematics, science, social science, Sanskrit, computer science, Punjabi, music, dance, fine arts, painting, physical education. उसके बाद आते हैं PRT में। PRT में देखिए English, Hindi, mathematics, science, social science, Sanskrit, computer science, Punjabi, music, dance, fine arts, painting, physical education, librarian grade second, nursery, pre primary teachers, wellness teacher and counsellor. इन ये सारे आपके टीचिंग पोजीशंस थे। अब बात करते हैं मिनिस्टीरियल पोस्ट पे यानी नॉन टीचिंग पोजीशंस पे, जिसमें देखेंगे एलडीसी अकाउंट्स में vacancy, LDC administration, UDC assistant, उसके बाद फ्रंट ऑफिस असिस्टेंट है, रिसेप्शनिस्ट है, लाइब्रेरी असिस्टेंट है, lab assistant, physics, chemistry, bio, computer lab assistant और नर्स, इन सभी की रिक्वायरमेंट है यहाँ पर। Eligibility for the above mention post is as per the CBSE या स्टेट गवर्नमेंट नॉर्म्स, जो सीबीएसई के नॉर्म्स होते हैं, यानी PGT के लिए मास्टर्स विद बीएड, TGT के लिए ग्रेजुएशन विद बीएड, साथ में आपके पास सीटेट पेपर टू और TGT PRT के लिए आपके पास ग्रेजुएशन या क्लास ट्वेल्थ विद बीएड या डीएलएड। ठीक है, इस तरीके से आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और सीटेट का पेपर वन होना चाहिए। आपको अप्लाई कैसे करना है तो उसके लिए देखिए यहाँ पर VACANCY कहाँ कहाँ से है, तो ये देखिए आप छः स्कूल इसके अंदर कवर हो रहे हैं आपके। आ, कुल डीएवी की छः स्कूल है, सभी के आपके ऑफिशियल वेबसाइट की यूआरएल भी आपको यहाँ पर दी हुई है। DAV model school sector fifteen A Chandigarh देख सकते हैं, DAV public school sector B C यहाँ पर आप देख सकते हैं चंडीगढ़ में है। उसके बाद आप देखिए DAV public school sector thirty nine D Chandigarh है। उसके बाद K B DAV senior secondary public school sector seven B Chandigarh. इस तरीके से कुल छः लोकेशन है जहाँ पर ये VACANCY निकली है। आपको जिस भी स्कूल में अप्लाई करना है उस स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएँ, उसका नाम आप गूगल के सर्च बार पर टाइप करें और स्कूल की वेब ऑफिशियल वेबसाइट पे जाए, वहाँ पे रिक्रूटमेंट सेक्शन में आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा। उस एप्लीकेशन फॉर्म के माध्यम से उसको डाउनलोड कर लेना है आपको और उसके माध्यम से आपको उसको अप्लाई करना है। हर स्कूल की आपको ऑफिशियल वेबसाइट की यूआरएल आपको यहाँ पर दिख रही होगी, नहीं दिख रही है तो नाम आप एटलीस्ट सर्च कर दें, वेबसाइट पर आपको पहुँच जाएंगे गूगल के माध्यम से। अब देखिए how and where to submit the application form, कहाँ और कैसे करना है आपको फॉर्म सबमिट। तो duly filled in application form along with the self attested copies of testimonials and recent passport size photograph must be submitted manually, यानी तो स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप सेंड कर सकते हैं before six of December twenty twenty four between nine A M to four P M at any of the following centres. ठीक है, अब दो सेंटर आपको दिए हुए हैं, इन दोनों सेंटर्स में से किसी भी जगह पे या तो बाई पोस्ट सेंड कर दें या नियर बाई रहते हैं तो आप मैनुअली सेंड करके आ सकते हैं। वो दो लोकेशन कौन से हैं तो इनको आप देख लें, ये रहा आपका वो दो लोकेशन। ठीक है, आ, एक बार देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर इसको मैं अंडरलाइन कर देता हूँ, DAV model school sector fifteen A Chandigarh पहला, और दूसरा DAV public senior secondary school phase ten sector sixty four, ठीक है, एस ए एस नगर मोहाली। इन दो लोकेशन पे आप जा करके सबमिट करके आ सकते हैं। ठीक है, अब आगे देखिए क्या जानकारी दी हुई है। After scrutiny of the applications eligible candidates will be contacted by the school to apply for DAV computer based test. जब आप फॉर्म सबमिट कर देंगे उसके बाद आपका सीबीटी टेस्ट ऑर्गेनाइज होगा, डीएवी सीबीटी 2025। इससे पहले 2024 में भी ये ऑर्गेनाइज हुआ था और उसमें भी उसके बाद जितनी भी वैकेंसी निकली, चाहे परमानेंट कॉन्ट्रेक्चुअल जितनी भी वैकेंसी निकली, आप इस सीबीटी स्कोर कार्ड के बेसिस पे आप उसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। Non eligible candidates can not appear in DAV CBT, जो कि आप हो ही जाएंगे क्वालिफाई। ठीक है, duplicate applications will not be accepted for DAV CBT twenty twenty five. Candidates must apply for only one post. ठीक है, एक ही पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे। As only only as CBT exams for multiple post will held on the same day. ठीक है, सेम डे पर एग्जाम्स है इसलिए आप ज़्यादा पोस्ट पे अप्लाई करेंगे तो आपके एग्जाम्स क्लैश होंगे और फिर आप पेपर दे नहीं पाएंगे। C B T, uh, DAV CBT will be conducted for all the posts collectively mentioned in this advertisement. However, different DAV schools of the zone या state may have vacancies for different posts as per the requirement. जैसे जैसे स्कूल्स के पास रिक्वायरमेंट है, अभी तो कलेक्टिव बेसिस पे इन सभी सब्जेक्ट्स पे सभी पोस्ट पे आपके एग्जाम्स होने हैं। अब मान लीजिए आप PGT कॉमर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो अभी इसमें आप सीबीटी एग्जाम दिया, उससे क्वालिफाई करने के बाद आपको एक पीईसी स्कोर कार्ड मिलेगा। ठीक है, प्रोविजनल एलिजिबिलिटी कार्ड मिलेगा। इस स्कोर कार्ड के बेसिस पे फर्दर फ्यूचर में जितनी भी डीएवी की वैकेंसीज आएंगी, चाहे वो परमानेंट हो कॉन्ट्रेक्चुअल हो, उसको आप फिल कर पाएंगे इस स्कोर कार्ड के बेसिस पे। आपको कोई एग्जाम नहीं देना, डायरेक्ट आपका सिर्फ इंटरव्यू होगा और उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, those who qualify in the DAV CBT twenty twenty five shall be issued a provisional eligibility card PEC card with which they can apply for any DAV school across the India. ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ मोहाली रीजन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप और कहीं जगह पे यूज़ नहीं कर सकते इसका, ऑल ओवर इंडिया में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, फाइनल सिलेक्शन जो होगा वो आपका डेमो और इंटरव्यू के बेसिस पे होगा, जैसे जैसे रिक्रूटमेंट आएगी पर्टिकुलर स्कूल वाइज। ठीक है, फ़ोन नंबर मेल आईडी का आप ध्यान में रखेंगे, सारी जानकारी आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। और फर्दर जानकारी के लिए आप डीएवी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के और भी कुछ जानकारी जानना चाहते हैं तो देख सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी देख लेते हैं। नेक्स्ट देखिए DAV public school Panchkula zone से भी ये वैकेंसी आ रही है। Application from fifteen of October twenty twenty four Tuesday के दिन से स्टार्ट हो रहा है, इकतीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर भी teaching non teaching ministerial post पे बहुत सारी वैकेंसीज है, जिसमें देखिए नर्सरी प्री प्राइमरी टीचर के देख सकते हैं आप, वेलनेस टीचर एंड काउंसलर है। PRT में देखिए तो सारे सब्जेक्ट्स ऑलमोस्ट यहाँ पर English, Hindi, Sanskrit, mathematics, science, social science, computer, Punjabi, music, dance, painting, art and craft, library grade two, उसके बाद फिजिकल एजुकेशन है।
TGT में देखिए English, Hindi, Sanskrit, mathematics, science, social science, computer, Punjabi, music, dance, painting, art, library grade one, physical education. PGT में English, Hindi, maths, physics, chemistry, bio, geography, history, political science, economics, commerce, computer, psychology, home science और फिजिकल एजुकेशन, इन सभी पे आपकी रिक्रूटमेंट है। उसके बाद मिनिस्ट्रियल पोस्ट आपके स्टार्ट हो जाते हैं, जिसमें LDC account, LDC administration, UDC assistant, front office assistant, इस तरीके से काफ़ी सारी वैकेंसीज है। अब देखिए पंचकुला जोन के अंदर में कितनी स्कूल्स आती हैं यहाँ पर, तो देखिए application are invited for the below mention DAV schools, ठीक है, जिसमें देखिए Hansraj public school sector six Panchkula, DAV senior public school Surajpur, DAV senior secondary public school sector eight Panchkula और CLDAV public school sector eleven Panchkula, DAV police public school police lines Panchkula, ठीक है। इन सभी जगहों से आपकी कंबाइंड ये जितनी भी वैकेंसीज हैं उन सभी के लिए एग्जाम कंडक्ट किया जाना है। How to get the application form, application form आपको कहाँ से मिलेगा, तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स है वो एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं रिस्पेक्टिव स्कूल की वेबसाइट से। स्कूल का नाम आपको दिख रहा है, वेबसाइट पर जाएँ, सर्च करें उसको और वहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके आप अप्लाई कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वही D A V C M C norms या C B S E state government के जो नॉर्म्स होते हैं आप जानते ही हैं। उसके बाद बाकी अगर डिटेल्स देखना है तो वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा, क्वालिफिकेशन आपको ऑलरेडी पता ही है। उसके बाद देखिए how and where to submit the application form, forms आपको कहाँ पर सबमिट करने हैं, तो duly filled in application form along with the self attested copies of testimonials and recent passport size photograph must be submitted manually in any of the school counter, ठीक है, यहाँ पर आपको मैनुअली सबमिट करना है। After scrutiny of the application eligible candidates will be contacted by the school या zonal office to apply for the DAV CBT test, जो कि 2025 के लिए ऑर्गेनाइज किया जाना है। यहाँ पर candidates must apply for only one post because सभी एग्जाम्स आपके मल्टीपल शिफ्ट में एक ही दिन होने हैं, तो आपके एग्जाम्स क्लास हो सकते हैं। DAV CBT will be conducted for all the post collectively mention in the advertisement. सभी पोस्ट के लिए कलेक्टिवली आपका ये एग्जाम लिया जा रहा है और फिर उसके बाद फर्दर फ्यूचर में जब भी वैकेंसीज निकलेगी आप इन एग्जाम जो अभी पास करेंगे आप उस CBT 2025 को पास करने की बेसिस पे आपको एक पीसी स्कोर कार्ड मिलेगा। इस स्कोर कार्ड के बेसिस पर आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं और फिर आपका जो सिलेक्शन होगा वो डेमो और इंटरव्यू के बेसिस पर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये वैकेंसी आ रही है जो कि आपकी DAV public school Panchkula zone से ये वैकेंसी है। नेक्स्ट वैकेंसी देख लेते हैं। अब आ जाइए झारखंड पे। डीएवी पब्लिक स्कूल्स झारखंड से वैकेंसी आ रही है। इसके regional office Jharkhand zone A B C D E F G H I and J सभी जोन से कंबाइंड वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है। Vacancies exist for regular contractual teaching post, PGT, TGT, PRT, NTT, non teaching, regular and contractual, हर तरह के पोस्ट इसमें शामिल होंगे। जिसमें देखिए एप्लीकेशन are invited from पंद्रह अक्टूबर 2024 से आपके एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं। पाँच दिसंबर 2024 तक आपके एप्लीकेशन ओपन रहेंगे फॉर वेरियस टीचिंग पोस्ट, जिसमें English, Hindi, math, science, physics, chemistry, bio, business studies, accountancy, economics, computer science, physical education, Sanskrit, social science, history, political science, geography, sociology, psychology, music, dance, fine arts और नॉन टीचिंग और मिनिस्ट्रियल जितने भी पोस्ट हैं, जिसमें receptionist, LDC, UDC assistant, lab assistant, library assistant, nurse, इन सभी पोस्ट पे आपकी कंबाइंड रिक्रूटमेंट के लिए यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट किया जाना है, ठीक है। जिसमें देखिए आपके यहाँ पर क्या क्या इंपॉर्टेंट नोट्स है। Candidates are required to visit the regional office website to download the application form. जिस भी रीजनल ऑफिस से आप अप्लाई करना चाहते हैं, झारखंड की जितनी भी जोन्स है उन सभी जोन में जिस भी जोन के नियर बाई आपका लोकेशन है उसकी रीजनल ऑफिस की वेबसाइट पर जाएँ आप, वहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, उसे डाउनलोड कर ले। बाकी प्रक्रिया सब में ऑलमोस्ट सेम ही है।
Candidates are advised to submit the duly filled in downloaded application form along with the self-attested copies of all testimonials at the collection center of the applied zone. ठीक है, जिस भी जोन से आप अप्लाई कर रहे हैं। Candidates must follow the government KVS, NVS, JNV, DAV norms as per the eligibility. जो एलिजिबिलिटी हम लोग जानते ही हैं वही है यहाँ पर भी, अगर आप फिर भी जानना चाहते हैं तो देख सकते हैं एक बार। Eligible candidates will be contacted by the school या zonal office to apply for the DAV CBT test. ठीक है, कैंडिडेट्स मस्ट एक ही पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है, क्योंकि अब हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है रीज़न क्या है उसका। आप ये एग्जाम पास करेंगे तो आपको एक पीसी स्कोर कार्ड मिलेगा, उस स्कोर कार्ड के बेसिस पर आप फर्दर फ्यूचर में जितनी भी डीएवी की परमानेंट वैकेंसीज आती हैं उनके लिए अप्लाई कर पाएंगे। डायरेक्ट आपको इंटरव्यू देने का मौका मिलेगा और फिर आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है, डिटेल्स ऑफ रीजनल ऑफिस देखिए, अब यहाँ पर अभी हमने देखा कि A B C D E F G H जितने भी वैकेंसीज हैं झारखंड जोन के, सभी के ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक आपको यहाँ पर दिख रही है। Details of our regional office, जिसके अंदर कितने स्कूल्स आते हैं वो भी आपको जानकारी मिलेगी। जैसे सबसे पहले देखिए DAV public school zone A आप देख सकते हैं यहाँ पर, जिसकी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक आपको यहाँ पर दी हुई है। एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन सेंटर, आपको फॉर्म अगर आप इस जोन ए के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको कहाँ फॉर्म सबमिट करना है, तो इस लोकेशन पर फॉर्म आपको सबमिट करना है। और किस कौन कौन सी स्कूल आपके जोन ए में आते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर D A V N I T Adityapur, D A V P S Goa, D A V P S, ठीक है, इस तरीके से जो भी लोकेशन है आप एक बार मैं जूम कर देता हूँ, आप देख लेंगे। ठीक है, जोन ए के लिए आपके ये सारे स्कूल है। बाकी टेलीग्राम पे ये मैं प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। ऐसे देखिए DAV public school zone B में आप कौन कौन से स्कूल आते हैं और इसके लिए अगर आपको फॉर्म सबमिट करना है तो आपको कहाँ पर करना होगा सबमिट, इस लोकेशन पर आपको फॉर्म सबमिट करना होगा। और ये सारे स्कूल इस जोन बी के अंदर में आते हैं आप, ठीक है, आप अपना नियर बाई लोकेशन इसके अंदर में देख लेंगे। नेक्स्ट देखिए, अब उसके बाद थर्ड जोन में आते हैं जो कि आपका DAV public school zone C है, और इसके अंदर में आपको अगर अप्लाई करना है तो इस जगह पर आपको फॉर्म सबमिट करके आना होगा और ये सारे स्कूल इसके अंतर्गत आते हैं, तो इसको भी एक बार आप देख लेंगे। उसके बाद जोन डी में देखिए, तो जोन डी में आपको जो फॉर्म है वो यहाँ पर सबमिट करना है, डीएवी पब्लिक स्कूल, ठीक है, और ये आपका रामगढ़, कोई यहाँ पर आपको फॉर्म सबमिट करना है। उसके बाद ये सारे स्कूल्स आपके इसके अंतर्गत आते हैं। जोन ई में देख सकते हैं आप यहाँ पर ये सारे स्कूल्स, ये आपकी वेबसाइट है, फ़ोन नंबर है। उसके बाद आप यहाँ पर आपको फॉर्म सबमिट करना है और ये सारे स्कूल इसके अंदर आते हैं जोन ई के अंदर में। उसके बाद आपका नेक्स्ट आता है zone F, zone G, zone H, इस तरीके से। फिर उसके बाद आई है, जे है, इस तरीके से सारे रीजनल ऑफिस में कौन कौन से स्कूल आते हैं, कौन कौन सी ब्रांचेस, कहाँ पर आपको फॉर्म सबमिट करना है, सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। तो इस तरीके से डीएवी की जितने भी वैकेंसीज आ रही है हम उनको ऑलमोस्ट सारे कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। आपके नियर बाई या आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, अगर आप अभी तक हमने अब कवर नहीं किया है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से बता सकते हैं, हम उसको करने की कोशिश करेंगे कवर करने की। चलिए ये सारी वैकेंसीज थी। अब एक और सेकंड वीडियो आएगी जिसमें बाकी लोकेशन से आ रही वैकेंसीज को हम देखेंगे। Thank you so much.